सब्सक्राइब करें THE SPEED STUDY चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग जो है एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे नॉलेज स्पेशल में, जैसा कि मैं बताया हूँ कि आपको हर जगह पर और हर तरह से जो है आपको वीडियो मिलती रहेगी। और आज का जो टॉपिक है हमारा वो देख रहे होंगे आपकी जो है एक बम, और आप देख रहे होंगे कि एक बम और हिरोशिमा ख़त्म। जी हाँ दोस्तों, सही सुन रहे हैं आप कि एक बम और हिरोशिमा ख़त्म। मतलब कि देखिए, सही कहा गया है कि अगर जो है इंसान क्रोधित है तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए कि जो चीज़ सुधारी ना जा सके। और ये वही चीज़ है कि एक गुस्सा केवल ऐसी चीज़ कर दिया कि पूरी प्रकृति को बदल कर रख दिया। जी हाँ दोस्तों, एक गुस्सा पूरी प्रकृति को बदल कर रख दिया। दोस्तों मैं ये बात कर रहा हूँ साल 1945 के 6 अगस्त की। जी हाँ दोस्तों, 6 अगस्त की बात कर रहा हूँ। अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराकर उसे कब्रगाह में तब्दील कर दिया था। हम इस तबाही के भेंट चढ़े सभी लोगों को श्रद्धांजलि देते हैं। दोस्तों 6 अगस्त को तो एक बम गिरा ही था जो कि हिरोशिमा पर गिरा था। उसी के बाद तीन दिन बाद, मात्र तीन दिन बाद 9 अगस्त को नागासाकी पर बम गिराया गया। तो दोस्तों ये दो बम जो था वो जापान की पूरी, जापान को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। दोस्तों इस बम का जो निक नाम था वो लिटिल बॉय था और 4000 अंश सेंटीग्रेड तापमान पहुंच गया था। दोस्तों सोच लीजिए कि यह एक बम गिराने के बाद जो वहाँ का टेम्परेचर था वो 4000 अंश सेंटीग्रेड था और आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते। बताइए कि यहाँ पे जो है जब टेम्परेचर 30 डिग्री 25 डिग्री होता है तब इतनी गर्मी लगती है, तो 4000 अंश सेंटीग्रेड पहुँच गया तब क्या होगा। बम गिरने से पहले बसा बसाया और बम गिरने के बाद साफ हो चुका था हिरोशिमा। सही सुन रहे हैं आप लोग दोस्तों। अगर वहीं हम बात करें तो लिटिल बॉय जो बम गिराया गया था उसका जो वजन था वो सत्तानवे सौ पाउंड था और वहीं 14,400 किलोग्राम और 10 फुट लंबा था। सही सुन रहे हैं दोस्तों। अगर हम बात करें तो 2 लाख लोगों पर आज भी रेडिएशन का असर बाकी है और उनसे काफ़ी भेदभाव किया जाता है। दोस्तों अगर मैं बताऊं कि इसके 3 दिन बाद, जैसा कि अभी अभी हमने बताया कि इसके 3 दिन बाद नागासा, नागासाकी शहर पर दूसरा परमाणु बम गिराया गया। तो हम आज जो है इसी पर पूरा विस्तार से चर्चा करेंगे कि आखिर जो हिरोशिमा और नागासाकी पर बम गिरा वो क्या था, कैसे था, पूरी चर्चा करेंगे। और आज हम लोगों, हम आप और सब लोग श्रद्धांजलि देंगे ऐसे भेंट चढ़े सभी लोगों को, क्योंकि देखिए दो बम गिराया गया था, एक 6 अगस्त को गिराया गया था और एक 9 अगस्त जो कि आज का दिन है। तो दोस्तों चलिए चर्चा करते हैं। अगर जो है आप पिछला वीडियो नहीं देखें, देखिए हम लगातार आपके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर देते रहते हैं। और ये जो क्लास आपकी देख रहे होंगे कि आप इसमें लिखा है कि geography free crash course top 1000 question. जी हाँ दोस्तों, टॉप 1000 क्वेश्चन। तो टॉप 1000 क्वेश्चन की जो हमारी सीरीज़ थी वो सीरीज़ जो है अगर आप हिस्सा नहीं लिए हैं तो उसमें हिस्सा ज़रूर लीजिए दोस्तों। और ये एक अगस्त से आपकी सीरीज़ चल रही है शाम को सात बजे। जी हाँ दोस्तों, और ये ऐसी सीरीज़ है जो कि लास्ट में जब इसमें प्राइज क्विज कराई जाएगी तो उसमें आप दो सौ रुपये जीत सकते हैं। सही सुन रहे हैं दोस्तों। तो अगर आप हमारे साथ बने रहते हैं तो आपको निश्चित ही फ़ायदा भी होगा, पैसा भी मिलेगा हर तरह से। तो चलिए शुरू करते हैं हिरोशिमा और नागासाकी पर हमले की कहानी। दोस्तों जापान एक द्वीपीय देश है जिसकी अधिकांश द्वीपों का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से हुआ है। चार बड़े द्वीप होन्शू, होक्काइडो, क्यूशू, शिकोकू इस देश के प्रमुख द्वीप हैं जो जापान के लगभग सत्तानवे प्रतिशत भाग का प्रतिनिधित्व करते हैं। जापान के लोगों को दुनिया में सर्वाधिक मेहनती और जुनूनी माना जाता है तथा इन्हें तथा इन्हें अपनी दृढ़ प्रतिज्ञा के लिए जाना जाता है। जापान के लोगों को दुनिया में सर्वाधिक मेहनती और जुनूनी माना जाता है तथा इन्हें दृढ़ प्रतिज्ञा के लिए जाना जाता है। अन्य देशों की तरह जापान भी 1880 से पहले कई साम्राज्यों में बटा हुआ था, लेकिन इसके बाद जापान का एकीकरण किया गया और इंपीरियल आर्मी ऑफ जापान की स्थापना की गई। दोस्तों अगर हम आपको बताएं तो इस एकीकरण और सैन्य मजबूती ने जापान को आक्रामक और विस्तार की नीति अपनाने वाले देश के रूप में बदल दिया और राष्ट्रीयता की भावना मजबूत होती गई। दोस्तों वहीं अट्ठारह सौ चौरानवे पंचानवे में जापान ने चीन को और उन्नीस सौ चार पाँच में जापान ने रूस को हराया था। प्रथम विश्व युद्ध ने प्रथम विश्व युद्ध में इसने बहुत सीमित रूप में भाग लिया और अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने का कार्य इस दौर में किया। 1936 के बाद जापान की सत्ता पर सैनिक अधिकारियों का प्रभाव बढ़ा और 1937 में जापान ने चीन पर पुनः आक्रमण कर दिया और मानवता को शर्मसार कर दिया। जी हाँ दोस्तों, वहीं अगर हम आगे बात करें तो वहीं अगर हम आगे बात करें तो एक मिनट रुक जाइएगा, देखते हैं। मानवता को शर्मसार कर दिया। नानकिंग नरसंहार इसी आक्रमण से संबंधित है। जी हाँ दोस्तों, आप नीचे देख रहे होंगे, नीचे वाली लाइन पर हम चर्चा कर रहे हैं। अभी मैं इस पे आपको मार्क नहीं दिखेगा क्योंकि जो है ये नीचे की लाइन है। नाक नानकिंग नरसंहार इसी आक्रमण से संबंधित है और उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ और जर्मनी, जापान, इटली का गठजोड़ बना। इन्हें धुरी राष्ट्र के नाम से बने गठबंधन, मतलब कि ये जो राज्य था इसको जो है धुरी राष्ट्र का निर्माण, मतलब इसको धुरी राष्ट्र कहा गया। वहीं अगर हम आगे बात करें तो विजयी देश या सबसे ताकतवर देश के रूप में अपनी पहचान बनाने के लिए शक्ति प्रदर्शन करना होता है। यही काम पूर्व में जापान एवं पश्चिम में जर्मनी द्वारा किया जा रहा था। धीरे धीरे मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र एक दूसरे को तबाह करने के संघर्ष में बढ़ते चले गए। अमेरिका भी अपनी सक्रिय रूप में इस युद्ध में शामिल नहीं था। सही कहे दोस्तों, अमेरिका आज तक किसी भी युद्ध में सामने से नहीं आया, वो पीछे से सपोर्ट करता था। सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस, सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस दिन रविवार के दिन सुबह आठ बजे पर्ल हार्बर पर जापान के हमला कर, कर दिया, जापान ने हमला कर दिया। इसमें कई हजार अमेरिकी मारे गए और अमेरिका की भारी क्षति हुई। अगले दिन अर्थात 8 दिसंबर 1941 को अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने, दोस्तों आप इनका नाम याद रख सकते हैं कि फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट जो थे ये उस समय वहाँ के जो है क्या थे, राष्ट्रपति थे अमेरिका के। इन्होंने बैठक बुलाई और कहा कि अमेरिका यह दिन कभी नहीं भूलेगा। साथ ही अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होने की घोषणा कर दी। प्रारंभ में जापान और जर्मनी तेजी से आगे बढ़े। जर्मनी ने यूरोप के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया और वहीं जापान एशिया प्रशांत महासागर के बड़े हिस्से कर रहा था पर कब्जा कर रहा था। अमेरिका ने पूरी तरह युद्ध में शामिल होने से मित्र राष्ट्रों की शक्ति में इजाफा हुआ तो जर्मनी और जापान कमजोर पड़ने लगेगा। 1942 में हवाई के पास, हवाई एक स्थान है दोस्तों, हवाई के पास जापानी सेना की और 1943 में स्टालिनग्राद में जर्मन सेना की पराजय के बाद मित्र राष्ट्र धुरी राष्ट्रों पर हावी होने लगे। सही कहे दोस्तों, मित्र राष्ट्र धुरी राष्ट्रों पर हावी होने लगे। और वहीं अगर हम आगे बात करें तो अगले दो साल में जर्मनी की हार तय हो गई और 29 से 30 अप्रैल 1945 की रात हिटलर ने अपनी प्रेमिका एफा ब्राउन के साथ आत्महत्या कर ली। सही कहे दोस्तों, हिटलर ने अपनी प्रेमिका एफा ब्राउन के साथ आत्महत्या कर ली। हिटलर की मृत्यु के बाद जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया। इस तरह यूरोप में तो युद्ध रुका, लेकिन एशिया में अभी भी जारी था। जापान की भी कमर टूट चुकी थी, लेकिन वह घुटने टेकने के लिए तैयार नहीं था। जर्मन की पराजय के बाद बर्लिन से सटे पोट्सडाम नगर में 17 जुलाई से 15 दिन के लिए एक शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। 16 जुलाई को अमेरिका ने यूरेनियम परमाणु बम का सफल परीक्षण किया। इस समय अमेरिका में राष्ट्रपति थे हैरी ट्रूमैन। सही सुना आपने दोस्तों, हैरी ट्रूमैन।
आप देख रहे होंगे इंग्लिश में भी लिखा है। तो इस समय अमेरिका के राष्ट्रपति ये थे और इस सम्मेलन में यह बात भी सामने आई कि एक परमाणु बम लिटिल बॉय प्रशांत महासागर के तिनियाय द्वीप पर भेजा जा रहा है। वहीं अगर हम आगे बात करें तो लास्ट लाइन पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, सोवियत संघ के नेता स्टालिन और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, जी हाँ दोस्तों, सोवियत संघ के नेता स्टालिन और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल इस बम के विषय में जानकर थोड़ा चिंतित हुए थे। जापान की आम जनता को बहुत नुकसान हो सकता था। स्टालिन ने बड़े सहज भाव से ट्रैमैन से आग्रह किया कि वह इसका सदुपयोग मतलब सदुपयोग करे, ना कि दुरुपयोग। 25 जुलाई को ट्रैमैन ने प्रशांत महासागर वायुसेना के मुख्य कमांडर को आदेश दिया कि विशेष बम लिटिल बॉय के इस्तेमाल की तैयारी कर ली जाए। इसके साथ ही जल्द एक और बम तैयार कर लिया जाए जिसका नाम फैट मैन था। यह प्लूटोनियम बम था, जबकि लिटिल बॉय जो था यूरेनियम बम था। दोस्तों ये लाइन आपके लिए महत्वपूर्ण है। जो आपका लिटिल बॉय था, दो बम गिरा, एक 6 अगस्त को गिरा, एक 9 अगस्त को गिरा। 6 अगस्त को जो गिरा उसका नाम लिटिल बॉय था और 9 अगस्त को जो गिरा उसका नाम फैट मैन था। जी हाँ दोस्तों, जो लिटिल बॉय था वो यूरोनी, यूरेनियम बम था और जो फैट मैन था वो प्लूटोनियम बम था। जापान के चार शहरों की सूची बनाई गई जिनमें से दो पर बम गिराया जाना था। यह शहर हिरोशिमा, कोकुरा, क्योता, नि, निगा, निगाता थे। बाद में क्योता की जगह नागासाकी का नाम जोड़ा गया। दोस्तों अगर हम आगे बात करें तो सोवियत संघ और अमेरिका के ही कई रणनीतिकार बम गिराने के पक्ष में नहीं थे, क्योंकि उनका मानना था कि जापान देर सवेर घुटने टेक ही देगा। दरअसल जुलाई 1945 में मास्को में जापान राजदूत ने यह बात सामने रखी कि जापान शांति वार्ता करना चाहता है, लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपति की दिलचस्पी शांति वार्ता में नहीं, बिना शर्त आत्मसमर्पण में थी। 26 जुलाई को जापान से अविलंब अविलंब बिना शर्त आत्मसमर्पण करने को कहा गया। दोस्तों वहीं हम आगे बात करें तो दरअसल जुलाई 1945 में मास्को में जापानी राजदूत ने यह बात सामने रखी कि जापान शांति वार्ता करना चाहता है, जैसे कि अभी हमने बताया आपको। 26 जुलाई को जापान से अविलंब बिना शर्त आत्मसमर्पण करने को कहा गया। कुछ लोगों का कहना था कि परमाणु हमला ना किया जाए, लेकिन अमेरिका एक बड़ा वर्ग यह भी मानता था कि जापान सेना आखिरी दम तक लड़ने को तैयार है। वहाँ के लोग आत्मघाती हमला करके भी अपने देश को बचाने के लिए तैयार थे।
एक तथ्य यह भी है कि अमेरिका पूरी दुनिया को अपनी सैन्य ताकत से परिचित कराना चाहता था। वह जापान को सबक सिखाना चाहता था, अपने परमाणु बम का परीक्षण करना चाहता था और जापान को बुरी तरह से तोड़ देना चाहता था। सही सुना आपने दोस्तों, जापान जुलाई के अंत तक बहुत कमज़ोर हो गया था। वहाँ आवश्यक खाद्य सामग्री का अभाव था। जापान के पास पेट्रोल और अन्य ईंधन का इतना अभाव हो गया था कि उनके पास विमान ईंधन ठप पड़ गए थे। 6 अगस्त 1945 को सुबह 7 बजे, दोस्तों 6 अगस्त का वो दिन था, सुबह 7 बजे का समय था। जापानी रडारों ने दक्षिण की ओर से अमेरिकी विमानों को आते देखा और जापान में चेतावनी की सायरन बज उठे। जापानी विमान ईंधन के अभाव में इन अमेरिकी विमानों को रोकने में विफल थे। दोस्तों आठ बजकर नौ मिनट पर अमेरिकी वायुसेना के कर्नल पॉल टिबेट्स ने अपना बी ट्वेंटी विमान से एनोला गे के इंटरकॉम पर घोषणा की कि अपने गागल्स लगा लीजिए। सही सुना दोस्तों आपने, आठ बजकर नौ मिनट का समय था। वायुसेना के कर्नल जो थे वो पॉल टिबेट्स थे और उन्होंने बी ट्वेंटी विमान से एनोला गे के इंटरकॉम पर घोषणा कर दी कि अपने गॉगल्स लगा लीजिए। सही सुन रहे हैं आप लोग दोस्तों। और वहीं अगर हम आगे बात करें तो एनोला गे में 3.5 मीटर लंबा, 4 टन वजन का नीला सफ़ेद एटम बम लिटिल बॉय रखा गया था। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों, एनोला गे के दाहिने ओर एक दूसरा विमान बी ट्वेंटी नाइन था एवं एक तीसरा बम वर्षक विमान फोटो लेने के लिए था। सही सुन रहे हैं दोस्तों, आठ बजकर पंद्रह मिनट हो गया। सोच लीजिए, आठ बजकर पंद्रह मिनट हो गया और एनोला गे से लिटिल बॉय हिरोशिमा के ऊपर गिराना शुरू हुआ, गिरना शुरू हुआ। इसे नीचे अपने 43 सेकंड का समय लगा। दोस्तों जो आपका हिरोशिमा बम था, हिरोशिमा के ऊपर बम गिरा था, उसको नीचे गिरने में मात्र 43 सेकंड का समय लगा। और सोच लीजिए कि 43 सेकंड में पूरा दुनिया तबाह हो गई। जापान पूरी तरीके से तहस नहस हो गया। बम से गिरते ही वहाँ का तापमान 10 लाख सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो गया था। 10 से 15 किलोमीटर तक सब कुछ जलकर खाक हो गया था। हिरोशिमा की दो तिहाई इमारतें एक सेकंड के अंदर ध्वस्त हो गई थी। अस्सी हज़ार से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई थी। सोच लीजिए दोस्तों, मैं ऐसे ही बता रहा हूं कि 10 लाख सेंटीग्रेड टेम्परेचर का मतलब क्या होता है, आप लोग इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं कि अगर बताइए कि जहाँ पे गिरा होगा वहाँ के लोगों की क्या स्थिति रहेगी। अगर आप उसको सोचें तो सोच करके रोआ खड़ा हो जाता है दोस्तों। अगर जो है आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और उन जो लोग शहीद हुए थे और जो लोग मतलब कि बेचारे गरीब मासूम जनता मारी गई थी, उन लोगों को दिल से श्रद्धांजलि दीजिएगा और उनको जो है नमन कीजिएगा। विस्फोट के बाद बहुत देर बाद तक मशरूम के आकार में धुआं 3000 फीट तक उठा। लोगों के शरीर की स्किन जलकर गलकर गिर रही थी। हर तरफ पिघल चिल्लाने की आवाज़ें थी। लगभग 11 बजे विस्फोट से पैदा हुए बादलों की वजह से हिरोशिमा में तेज बारिश होने लगी और वर्षा का रंग जो था वो काला था। दोस्तों सोच लीजिए कि 11 बजे मतलब उस विस्फोट से जो बादल बना, उस बादल से वर्षा होना शुरू हो गई और क्योंकि इसमें धूल, राख, रेडियो तत्व मौजूद थे, यह रेडिएशन तेजी से फैलकर लोगों की जान ले रहा था। अमेरिकी राष्ट्रपति ने रेडियो संबोधन में हिरोशिमा पर बम गिराने की सूचना दी। उन्होंने कहा कि अमेरिकी विमान ने दुश्मन देश में बम गिराकर भारी तबाही मचाई। जापान इस हमले से पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया था, लेकिन अभी एक और बम परीक्षण की भूमि बनाना था। यह बम था फैटमैन, जो कि प्लूटिनम प्लूटोनियम बम था। सही सुना आपने दोस्तों, मैंने दो नाम बताया, एक फैटमैन बताया, एक लिटिल बॉय बताया। लिटिल बॉय जो था वो यूरेनियम बम था और फैटमैन जो था वो आपका प्लूटोनियम बम था। अमेरिकी बम वर्षक विमान बी ट्वेंटी नाइन पर 4050 किलो का एक भीमकाय बम 8 अगस्त की रात को लाद दिया गया, जिसे अगले दिन 9 अगस्त जापान के औद्योगिक नगर कोकुरा पर बम गिराना था। दोस्तों मतलब कि जो दूसरा बम गिराया गया वो 9 अगस्त को गिराया गया। 9 अगस्त वह दिन था जिस दिन जो है नागासाकी को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया। दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे जो ये बम लगा हुआ है, ये बम आपका जो है यही फैटमैन बम है। जापान की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा गोला बारूद बनाने वाली फैक्ट्री यहीं पर थी, कोकुरा पर। सुबह नौ बजकर पचास मिनट का समय था। विमान इस शहर के ऊपर था। विमान बी ट्वेंटी नाइन बादलों में था और यहाँ का मौसम खराब था। वहीं विमान भेदी तोपों तोपें भी तैयार थी। बी ट्वेंटी नाइन का ईंधन समाप्त हो रहा था। ऐसे में विमान को अपने दूसरे टारगेट नागासाकी की ओर बढ़ने के लिए कहा गया। विमान नागासाकी के ऊपर पहुंच, पहुंचा और उसने बम गिराने वाले स्वचालित उपकरण को चालू कर दिया। भीमकाय बम, एक मिनट रुक जाइएगा दोस्तों। भीमकाय बम जो है बावन सेकंड तक नीचे गिरता रहा और दोस्तों बी ट्वेंटी नाइन का ईंधन समाप्त हो रहा था। एक बार फिर से देखिएगा ये लाइन, बी ट्वेंटी नाइन का ईंधन जो था वो समाप्त हो रहा था और ऐसे विमान में को अपने दूसरे टारगेट नागासाकी की ओर बढ़ने के लिए कहा गया। विमान नागासाकी के ऊपर पहुंचा और उस पे बम गिराने ही वाला था, जो उसका उपकरण था, स्वचालित उपकरण, उसे चालू कर दिया गया। भीमकाय बम बावन सेकंड तक नीचे गिरता रहा और 500 फीट की ऊंचाई पर फट गया। दोस्तों एकदम सही सुना आपने, बावन सेकंड पर जो है बावन सेकंड लगा और नागासाकी पूरी तरीके से समाप्त हो गया। दोस्तों कुछ ही देर में पूरा शहर निर्जन हो गया, हर तरफ सिर्फ लाशें थी। ऐसा कोई भी व्यक्ति वहां नहीं रह, रह गया जो यह बता सके कि यहाँ क्या और कैसे हुआ। नागासाकी शहर पहाड़ों से घिरा था, जिसने तबाही ज़्यादा नहीं फैली। बावजूद इससे 6.7 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र पूरी तरह से तबाह हो गया। ऐसा कोई व्यक्ति वहां नहीं रहा जो यह बता सके कि आखिर क्या हुआ, कैसे हुआ, जो कि आप लोगों ने अभी देखा। लगभग चौहत्तर से पचहत्तर हज़ार लोगों की मृत्यु हो गई। सोच लीजिए दोस्तों, इतनी संख्या में, इतनी ज़्यादा संख्या में मृत्यु एक साथ हुई। और हिरोशिमा तथा नागासाकी में रेडिएशन ने आने वाले वर्षा में लाखों लोगों को प्रभावित कर दिया। दोस्तों जापान ने रेडिएशन की चपेट में आए लोगों को हिबाकुशा नाम दिया तथा फ्री स्वास्थ्य सुविधाएं देकर बचाने का प्रयास किया। लेकिन कहा जाता है कि जब एक बार प्रकृति के साथ छेड़छाड़ हो जाती है तो उसको सुधारना जो है मुश्किल ही नहीं, बहुत नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि प्रकृति कभी किसी का नुकसान नहीं चाहती और प्रकृति का नुकसान अगर कोई कर देता है तो वो भले कोई किया हो, लेकिन प्रकृति तो नहीं जान रही है कि नुकसान किसने किया। उसका जो भरपाई करना होता है वहाँ की जनता को करना पड़ता है। जापान ने इस हमले के बाद 15 अगस्त 1945 को अपनी हार मान ली और 2 सितंबर को उसने विधिवत आत्मसमर्पण कर दिया। नागासाकी पर बम गिराने को लेकर कई प्रकार के विचार। पहला विचार यह है कि 8 अगस्त को स्टालिन द्वारा जापान के विरुद्ध घोषणा, युद्ध की घोषणा की गई थी। इसी कारण 13 अगस्त की जगह 9 अगस्त को हमले की, हमला कर दिया गया, ताकि जर्मनी की तरह जापान, जापानी मुख्य भूमि पर भी रूसी सैनिक कहीं पहले झंडा न फहरा दें। 1965 में लिखी एक किताब के अनुसार अमेरिका ने जापानी शहर पर हमला की इसलिए किया ताकि युद्ध के बाद सोवियत संघ के साथ राजनयिक सौदेबाजी की जा सके। अमेरिका युद्ध के बाद सोवियत संघ के से शक्ति के मामले में आगे निकलना चाहता था, इसलिए अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया। दोस्तों हम लोगों को पता है कि अगर परमाणु शक्ति या युद्ध या फिर देश की विकसित विकसितता की बात की जाए तो दो ही देश एक आते हैं नंबर एक पर, एक तो अमेरिका आता है, उसके बाद रूस आता है। तो दोस्तों अमेरिका ये भी चाहता था, जो ये सोवियत संघ आप लोग सुन रहे होंगे, ये वही सोवियत संघ रूस का नाम है, एस एस आर। तो दोस्तों सोवियत संघ रूस को ही सोवियत संघ कहा जाता था और इसके अंतर्गत कई देश आते थे। तो अमेरिका जो है अपनी शक्ति का प्रदर्शन भी करना चाहता था। इस हमलों से द्वितीय विश्व युद्ध तो समाप्त हो गया, लेकिन बम ने न सिर्फ मानवता पर दाग का काम कर दिया, बल्कि परमाणु बम एवं हथियारों की ऐसी होड़ प्रारंभ की जिसकी वजह से आज भी मानवता पर खतरा बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, भाई ऐसे ऐसे बम बना दिए गए हैं कि कोई भी कोई भी देश अगर क्रोधित होता है, हर देश के पास कोई ना कोई परमाणु बम जरूर है। तो दोस्तों सिर्फ मात्र दो मिनट का समय और दो मिनट में उसके घर से लेकर के, गिराने से लेकर के और पूरी पब्लिक, पूरा देश जो है नष्ट होने की क्षमता रखता है ये परमाणु बम। और दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे, एडिसन ने भी एडिसन ने भी इसमें सहयोग किया था, लेकिन एडिसन ने मना कर दिया था कि जो है मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं बनाऊंगा जो कि मानव जाति पर खतरा हो। जी हाँ दोस्तों, मानव जाति पर खतरा हो, क्योंकि इंसान के दिमाग का कोई भरोसा नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इंसान के दिमाग का कोई भरोसा नहीं है कि कब इंसान का दिमाग बदल जाए और कब वो क्या कर दे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा कि आज 9 अगस्त के दिन जो नागासाकी पर बम गिराया गया उन लोगों को हम लोग विनम्र श्रद्धांजलि देते हैं और आप लोग कमेंट करके जो है श्रद्धांजलि ज़रूर दें। नमस्कार, मिलेंगे शाम को सात बजे अपने अगले वीडियो में। और दोस्तों वहीं अगर आपको न पता हो तो ये जो क्लास चल रही है, जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने बताया, इसमें जो कि ये पहली सीरीज़ थी, पहली सीरीज़ हमने इसमें दो सौ रुपये का पुरस्कार रखा था और आपकी जो दूसरी सीरीज़ है आपकी, और दूसरी सीरीज़ में आपका दो सौ रुपये का पुरस्कार है। दोस्तों मैंने चीन ने एक मिशन मंगल जो है भेजा है जिसका नाम है तियानवेन फर्स्ट। तो दोस्तों ये वाली वीडियो भी है, प्लेलिस्ट में भी है, आई बटन पर भी है और आपको वीडियो को आखिरी में भी जो है ये वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों देखते रहिए वीडियो, लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद, हैव ए नाइस डे।